इतना ही नहीं, हमारे साथ आने वाले सर्दारों को पांच गाव की जागीर, पचास पशू और स्वेच्छा से निर्मान कार्य करने की अनुमती मिलेगी लेकि इसे आप रिश्वत न समझेए ये लेकिन हम सब लोग ऐसा क्यों करें? जबकि राज्ये के सभी लोग फोटी रानी का साथ दे रहे हैं तो फिर हम क्यों नहीं दे सकते? देखिए गुमाजी सर्दार अगर आप यह धन नहीं स्विकार करेंगे तो छोटी रानी अहिल्या भाई इस धन को लोगों में समा सेवा के नाम पर बाढ़ देगी वो यही तो करती आ रही है लोगों में धन बाढ़ कर अपनी और विश्वास खीच रही है और अपना समर्थन जुटा रही है क्या यह रिश्वत नहीं है? इससे अच्छा तो यह धन आपको मिल जाए ठीक है गंगोबा हम आपके साथ है धन्यवाद हम भी आपके साथ है धन्यवाद लीजी लीजी यह आप ही गाया दरो मत यहाँ तुम्हें कुछ नहीं होगा लो पानी पिलो कुछ नहीं होगा तुम डरो मत लेखन दाई वो लोग मुझे मार देंगे वो लोग मुझे नहीं चोड़ेंगे वो लोग मुझे जान से मार देंगे दाई ऐसे कैसे मार देंगे जिनकी जान बचनी होती है उपरवाला उनहीं का साथ देता है मैं बताओं, तुम्हारी जान की रक्षा किवाल एक ही व्यक्ति कर सकती है, हमारी छोटी रानी अहिल्या बाई होलकर, हाँ, हाँ नर्मदा, मैं सच कह रही हूँ, वो सबकी पालनहार है, हम लोगों के लिए तो वो हमारी भगवान है, तुम्हें उनके पास पहुचना बहुत जरूरी है, अगर तुम एक बार उनकी सुरक्षा में आ गई न, तो तुम्हारा कोई भी, बाल भी बाका नहीं कर पाएगा, लेकिन ताई, लेकिन अब कुछ नहीं, मैं कह रही हूँ न, अब तुम देर मत करो, चल्दी जाओ, पर ताई, मुझे भावी सुरक्षा नहीं मि अब तुम चल्दी से, चल्दी सपीछे वाली दर्वाजी से भावचा, चाओ, आओ, अगर तुम धुर्दी नहीं मिली है, लेकिन वो लड़की कही नहीं मिली है, कुछ भी करका उसको धुड़ना पढ़ेगा, आज़दी चलो, अटाओ, अटाओ यहांते, हाड़! हाड़े तुम लो! तुम लो लो लो! तुम लो तुम लो जा कि लेको! चाह किन लो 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 लो! शुट! या कोई नहीं एए चालो! कुसुम चलो अब बस हो गया! अब रहने दो और जाओ और थोड़ा अराम कर लो! चलो! जी नहीं चोटी रानी! मेरी आई कहती है आप हम सब के लिए कितना करती है! आप हम लोगों के लिए अपना परिवार छोड़कर हम लोगों का ख्याल रखने के लिए यहां आती है! तो क्या हम आपके लिए इतना भी नहीं कर सकते? उस अब तो ठीक है कुसुम! अगर अब तुम सच में जाओ! वमारी आई इंतजार कर रहे होंगी! तो करने दीजिए! आई तो होती है इंतजार करने के लिए और अगर कुछ पूचेंगे तो कह दूँगे कि आपके साथ थी! देखो अब यह तो गलत बात होई ना कुसुम? ऐसा नहीं कहते! अपने आई के मन को तुम क्या समझो? आई का मन, हर पल, हर घड़ी अपने बच्चों की रहात आगता रहता है। पस यहीं सोचता रहता है कि कैसे अपने बच्चों के लिए कुछ कर सके। सच मताये चूटी रह नहीं। आप भी अपने बच्चों को याद कर रही है ना? हाँ. कैसे नहीं याद करूंगी? आई हूँ. अपने बच्चों की याद कैसे नहीं आएगी मुझे? अब बस हो गया, कुसुम. मैं सच कह रही हूँ. बहुत देर हो गई है. घर जाओ. हम? चलाँ. धान से जाना? छोटी रानी, तुको जी सरकार आए है. ठीक है, उन्हें अंदर बुलाओ. अहिल्या, सब ठीक है? कल सुबह सूरज की पहली किरन के साथ हम निकल जाएंगे. तुम्हें कुछ चाहिए? अहिल्या, क्या हुआ? अहिल्या, क्या हुआ? कि दूसरों की भलाई करते करते, कहीं मैं अपने परिवार को पीछे तो नहीं छोड़ रही. ऐसे खयाल आता है, कि कहीं अपने परिवार को खोण आदू. मालेरा हुआर मुकता गहीं. तेखो, एल्या, ऐसे परिशान नहीं होते. वो दोनों बड़े हो चुके है, उनका फिवा हुआ है, उनका अपना एक परिवार है. वो जब छोटे थे ना, तब तुमने दोहरी जिम्मिदारिया बहुत अच्छे से निभाई है. अभी तो तुम्हारी सारी जिम्मिदारिया पूरी हो चुकी है. कल हम मालवा पहुंच रहे हैं, सबसे मिलोगी तुम्हारी अपने बच्चों से मिलने के सारे अर्मान पूरे कर लेना. ठीक है? अभी सोजाओ, कल सुब्ही जल्दी उठना है. हाँ. शुबरात्री. शुबरात्री. कल सुब्हे सूरज की पहली किरन के साथ हम मालवा के लिए प्रस्थान करेंगे. सेनिको के एक टुकडी रसत की बैल गाड़ी के साथ आएगी. जो कल रात तक मालवा पहुंचनी चाहिए. जी. मुक्ता. कुदे जी. मुक्ता जी रहो. तुम रहाँ? यश्वार? मुक्ता. कुदे जी। मुक्ता, अर इसे देखो? तम खिल गई है यश्वार्ण! कि बच्चों को अपनों की नजर लग जाती है तुम्हें किसी की नजर ना लगे और हमेशा ऐसी खुश रहो और यश्वंद हमारी बेटी को ऐसी खुश रखो और आप भी हमेशा खुश रहो ठी मुक्ता सब ठीक तो है ना मुक्ता कुछ नहीं आची सब ठीक है रानी साहिब मैं जब वाडे में आ रहा था तो रास्ते में आपका दूद मिला आपके लिए संदेश है हाँ अरे वाँ यह तो बहुत अच्छी ख़बर है अहिल्या वाडे में लोट रही है रानी साहिब एक बुरी ख़बर भी है मेरे गुप्तचरों से बात पता चलिए क्या? यही कि मालवा के दरवारियों के बीच छोटी रानी के खिलाफ अविश्वास की लहर दोड रही है वो दरवार में छोटी रानी के खिलाफ अविश्वास का प्रस्ताव पारिद करना चाहते हैं वो चाहते हैं कि छोटी रानी राजगत्ती पर ना बैठे क्या? ऐसे कैसे हो सकता है अहिल्या ने हमेशा पूरी निष्ठा के साथ पूरी इमानदारी से पूरे मालवा की सेवा की है और वो इस राजगत्दी में सिर्फ बैठी नहीं है बलकि इस राजगत्दी की हकतार है, उसके काबिल है और ये दरभारी कौन होते हैं इसब करने वाले? यश्वंत हमें बताईए कि ये शर्यंत्र कौन रच्रा है बताईए यश्वंत वो मेरे गुप्तचरों ने बताया कि यश्वंत ने संकोच होकर बताईए आमें बिना डरे बताईए कि ये शर्यंत्र कौन रच्रा है मेरे गुप्तचरों ने बताया कि ये सब ये सब गंगोबा तात्या कर रहे हैं गंगोबा? यह क्या कह रहे हैं आप? हाँ मैं सच कह रहा हूँ गंगोभा इसा? हमें गंगोभा से बात करनी होगी शमा चाता हो रानी से लेकिन इस वक्त हवा जो है वो छोटी रानी के विपरीथ है कहीं ऐसा नहों कि आपकी बीच में बूलने से उन्हें और बल मिल जाए मेरा मतलब है कि बात पुल्टी भी पड़ सकती है और मुझे लगता है कि छोटी रानी इस तिती को समभालने के लिए सक्षम है आप उन्हें खुद इस मामले को देखने दीजे हे शवशंबू हमारी अहिल्या इतना अच्छा कार्या करके आ रही है और और यहां अगर उसे यह सब देखना पड़ेगा कैसे संभालेगी अहिल्या इस तिती को नहीं हम इस समय यह सब नहीं होने दे सकते हमें यह सब किसी तरह से रोकना होगा यहां उपस्तित सभी दर्बारियों को मैं ध्यान दिलाना चाहूंगा मेरे विचार से यहां बैठे सभी दर्बारी इस बात से सहमत है कि एक स्त्री को मालवा की राजगदी पर नहीं बैठने जना चाहिए जी सरदार सही का आपने ऐसा ही होना चाहिए तरकार चोटी राणी की सभारी वाले में पहुंचने ही वाली है तो चलिए फिर समय आ गया है हम सब इकठा चलते हैं और छोटी राणी साहिब को अमारा अंतीम फैसला सुना देते हैं आई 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 आया आई चितिर ऐन आई हमारे भागियों बहुत अच्छे है आईलिया जो तुम जैसी बीटी मिली है आमे शिव शम्भु अपनी कृपा हमेशा तुम पर बनाए रखे प्रणाम चुदी चीते रहो क्या बात है बड़ी चिंतित लग रहे हो मुक्ता तंग तो नहीं कर रहे न हमें आईसें मुक्ता चीती रहों वेरी वेच्ची, अधाय तुम्हे कितना याद किया मैंने वहाँ? लिखन, मुक्ता यहाँ कैसे? क्योंकि मुक्ता भी तुम्हे याद कर रही थी, अहिल्या? बहुत दिनों के बाद आई हो ना, उसे भी बहुत याद आ रहे थी तुम्हारे, तो चली आई अच्छा किया, लगता है मैं बिल्कुल सही समय पर आई हूँ बिल्कुल, जैसी तुम्हारे आने का समाचार मिला, जावई साहे मुक्ता को लेकर आगए अच्छा किया दोनों ने अहिल्या तुम्हारी जो विजय है, वो विश्वास की नेतिक विजय है और इस विजय के लिए भूरा मालवा तुम्हें धेरो शुब कामनाय देता है, बदाया देता है नहीं है, यह सिर्फ मेरी अकेली की विजय नहीं है, यह पूरे मालवा की विजय है वैसे माले राव नहीं दिखाई दे रहा वो पानी की समस्या का समाधान करने के लिए बाहर गया है अरे वाँ, अच्छा लगा यह सुनकर कि माले राव भी अब सिमेदार हो रहा है कंग पका का क्या वाँ थे गंगो बागा का सब ठीक तो है न? जी इतनी कोशिशों के बाद इतने उतार चड़ाव के बाद काशी विश्वनात के मंदिर के पुनर निर्मान का कार्य शुरू हुआ है गंगो बागा का लेकिन आप खुश नहीं है नत रहे जी छोडी रानी सहेब मालवा के लिए यह बहुत बड़ी है मैं यह कहूँगा कि सबसे बड़ी उपलगती है अब इभी कुछ अधूरा है गंगो बागा का मन में अगर कोई बात है आपके तो कह दीजे कुछ रानी सहेब आप पूछ ही रही है तो आप आहल्या हमें शिफ शम्मू से आशिरवाद लेना चाहिए जी क्या हुआ कुछ समस्या है क्या अब मेरी कुछ नहीं हूँ चलिए आये रखमा भाई साहब आप चिंता ना करें मैने और बाकी सरदारों ने अपने अपने फैसले ले लिये है आजाओ अंदरा गाओ आओ आजाओ आजाओ क्या इसमें? यह छोटी रानी की बेलगारी है इसमें सेना का समान है कुछ नहीं है सुनो क्या अंदरा आजाओ यह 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 मैं वाडे में तो पहुच गई हूँ, बस अभी किसी तरह जोटी राएं की कक्ष तक पहुच जाओ लेकिन इतने बड़े वाडे में कहां मिलेंगी छोटी रानी?